Good morning student, Bharti group of college Durg, I am BHENESHWARI SAHU। आज के हमारे इस वीडियो लेक्चर का टॉपिक है B fourth sem E M T के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी के यूनिट फाइव के कुछ हम इक्वेशंस देखते हैं, ठीक है। क्या होता है write maxwell equation for free space के लिए क्वेश्चन दे सकता है, या तो आपको बोलता है write down the maxwell equation in different and integral form में। मतलब क्या बोल रहा है, maxwell equation को हम डिफरेंशियल और इंटीग्रल फॉर्म में हम कैसे कैसे फाइंड कर सकते हैं, या तो टाइम वेरी फील्ड के लिए या तो static field for free space के लिए, ठीक है। तो मैंने ये कुछ आप लोगों के लिए ये बनाया है, maxwell equation for free space for time varying field, ठीक है। तो कैसे होता है जब फ्री स्पेस होता है, तो फ्री स्पेस के लिए क्या होता है, सिग्मा इज इक्वल टू क्या होता है, ज़ीरो होता है, और रो वी वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो होती है। जे की वैल्यू क्या होगी उस कंडीशन में, ज़ीरो होगी, ठीक है। और जैसे ही एप्सिलॉन, म्यू आर परमेबिलिटी और ई आर की वैल्यू अगर वन होती है तो ये सारी वैल्यू क्या हो जाती है, इक्वल होती है, ठीक। हम इसको देखते हैं पॉइंट फॉर्म में और इंटीग्रल फॉर्म में कैसा होता है। ओके, पॉइंट फॉर्म में क्या होता है कि डेल इंटू, देखिए del into D equal to होता है ज़ीरो, ठीक है, और del into D S is equal to क्या होता है, ज़ीरो। मतलब ये पॉइंट फॉर्म में मेरा del into D is equal to क्या हो रहा है, ज़ीरो होता है। तो जब इसको हम इंटीग्रल फॉर्म में कर रहे हैं तो इंटीग्रेशन जो रहेगा वो एस के रिस्पेक्ट में होगा, ठीक है, ये ठीक। तो यहाँ पे क्या होगा, S into D S is equal to क्या हो जाएगा हमारा, ज़ीरो हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट होता है second, del into B is equal to क्या होता है, ज़ीरो होता है। तो B into D S integration जो रहेगा हमारा लिमिट किसके होगा, एस सरफेस के लिए होगा। तो B into D S is equal to भी क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। एज इट इज मेरा क्या होता है, ई, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए del into del cross E equal to होता है del B divided by del T, ठीक है। एज इट इज हम इसको अगर इंटीग्रेशन के फॉर्म में देखते हैं तो इंटीग्रल फॉर्म में क्या हो जाता है मेरा ये ई इंटू डी एल, ठीक है, E into D L equal to minus del B divided by del T into D S, integration of, okay. उसके बाद क्या होता है fourth, del cross H is equal to mine del D divided by क्या होता है, डेल टी। तो इसको जब हम इंटीग्रेशन के फॉर्म में रखेंगे तो क्या हो जाएगा ये H into D L is equal to del D divided by del T into D S, ये होता है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है कि पॉइंट फॉर्म में हमको वैल्यू जो मिल रही है उसको हमें क्या करना रहता है, इंटीग्रल फॉर्म में चेंज करना रहता है, ठीक है। अगर हम मान लो कोई डेरिवेशन या न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं तो उस टाइम ये सारा आपको यूज होगा, ठीक है। इंटीग्रल फॉर्म में अगर दिया है तो हमको कैसे फाइंड करना है, है ना, पॉइंट फॉर्म में दिया है तो हमको कैसे फाइंड करना है, अगर हमें क्वेश्चन जिस पे भी पूछता है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अब इसमें देखो ये मैंने किसके लिए देखा, Maxwell equation for free space for a time vary field के लिए, ठीक है? अब हम स्टैटिक फ़ील्ड के लिए देखते हैं। Maxwell equation for free space for static field, ठीक है? स्टैटिक फ़ील्ड के लिए क्या क्या होता है? इसमें भी एज इट इज़ है as it is same points हैं, इसमें भी पॉइंट फॉर्म है और क्या है? इंटीग्रल फॉर्म है। तो फ़र्स्ट क्या होता है? Del into D is equal to क्या होता है? ज़ीरो हो जाता है और D into D S is equal to क्या होता है? ज़ीरो होता है। मतलब इसमें भी जैसे हम उसके लिए कर रहे थे वैसे ही इसमें भी सेम होगा, ठीक है। Del into B is equal to क्या होगा? ज़ीरो होगा। डी इंटू डी एस की वैल्यू भी क्या हो जाएगी इसमें? ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। तो क्या होगा अब डेल क्रॉस ई, ठीक, डेल क्रॉस ई मतलब इलेक्ट्रिक फ़ील्ड भी मेरा ज़ीरो है तो क्या हो जाएगा? ये वाला जो इंटीग्रल फॉर्म में भी ई इंटू डेल लिमिट क्या लेगा इसके लिए? एल होगा, ठीक है। तो ये भी क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा, okay. Del cross H is equal to क्या होगा? ज़ीरो होगा। इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इंटेंसिटी जो हम हमारा रहेगा, ठीक है, वो क्या हो जाएगा? ज़ीरो होगा। तो इसकी लिमिट हम क्या करेंगे? एल लेंगे, एच इंटू डी एल भी क्या हो जाएगा? ज़ीरो होगा। दोनों में डिफरेंस क्या हो रहा है, वो क्या करता है? टाइम के साथ वेरी कर रहा था, ठीक है। लेकिन ये क्या है हमारा स्टैटिक फ़ील्ड के लिए, इसलिए इसमें कोई चेंजिंग हो रहा है क्या इंटीग्रल फॉर्म में? नहीं हो रहा है, एज इट इज़ जैसा है वो वैसा ही रह रहा है, ठीक है। वही चीज़ इसमें भी हो रहा है आपका, ठीक है। इसलिए ये क्या हो गया मेरा इधर का जो ये इस ये अगर ये ज़ीरो है तो ये वैल्यू भी क्या हो रहा है? इंटीग्रल फॉर्म भी स्टैटिक ही है, कोई यहाँ पे चेंजिंग नहीं हो रहा है। लेकिन मेरा ये इस वाले में क्या हुआ है, देखो डेल क्रॉस एच जो है वो del D divided by del T और ये क्या हो रहा है, ऐसा चेंज हो रहा है, ठीक है। तो ये है छोटा सा, आपको इसको ध्यान रखना पड़ेगा। ये आप जब न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करेंगे उस टाइम आपको काम आएगा। इसमें कुछ न्यूमेरिकल, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स मैं आप लोगों को नेक्स्ट के टॉपिक में आप लोगों को मैं समझाती हूँ, ठीक है। तो आज की हमारी क्लास यहीं तक होती है, ठीक है। Thank you for class.